आज के ज़माने में सही business का सिलेक्शन बहुत ज़रूरी है और अगर आपने एक ऐसे business की शुरुआत कर दी है जिसका आगे चलकर स्कोप और डिमांड बहुत कम होने वाला है तो आपका पैसा और समय दोनों ही बर्बाद हो जाएगा और आप निराशा के गर्त में चले जाएंगे। लेकिन आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम आपको हर रोज़ कुछ ऐसे business के आइडियाज़ देते हैं जिनका स्कोप और डिमांड हमेशा बना रहता है। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं solid business ideas YouTube channel. आज के business हम आपको लकड़ी के फर्नीचर का सामान बनाने की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट खोलने की पूरी डिटेल देने वाले हैं। लकड़ी का सामान जैसे कि चेयर होता है, बेड होता है, विंडो होता है, डोर होता है आदि बनाकर आप बहुत मुनाफा कमा सकते हैं। और इस वीडियो में हम आपको इस business से जुड़ी तमाम तरह की जानकारी देने वाले हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे कि आखिर ये business का स्कोप और डिमांड कितना है, इस business के लिए फर्नीचर दुकान खोलने के लिए आपको रॉ मटेरियल क्या लगेगा, फर्नीचर की दुकान खोलने के लिए आपको मशीन क्या लगेगी, फर्नीचर की दुकान खोलने के लिए यूटिलिटीज़ क्या क्या लगेंगी, फर्नीचर की दुकान खोलने के लिए आपको सामान बनाने की मेथड क्या है, आपको फर्नीचर की दुकान खोलने के लिए लागत कितनी होगी, कमाई कितनी होगी, और अगर आप फर्नीचर की दुकान खोलने के लिए लोन लेना चाहते हैं तो आप कहां से लें, सब्सिडी अगर लेना चाहते हैं तो सब्सिडी कैसे मिलेगी, और साथ में हम आपको बताएंगे कि फर्नीचर की दुकान खोलने के लिए आपको रॉ मटेरियल और मशीन कहां से खरीदें, फर्नीचर की दुकान खोलने के बाद आपका जो प्रोडक्ट बन गया है फर्नीचर उन्हें कहां पर बेचें, आपको इस दुकान को खोलने के लिए रजिस्ट्रेशन और लाइसेंस क्या क्या लगेंगी, और अंत में हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे सफल टिप्स जिनके माध्यम से आप फर्नीचर की दुकान खोलकर इसमें अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। आप इस वीडियो को अंत तक देखें। ये वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है क्योंकि ज़्यादा पॉइंट में हम इस वीडियो को कवर करने वाले हैं, लेकिन आपको फर्नीचर की दुकान खोलने से संबंधित पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। आपको ये वीडियो अंत तक जरूर देखना चाहिए। चलिए फिर शुरुआत करते हैं।
घर बैठे पैसे कमाने के टिप्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि जब भी हम नया वीडियो अपलोड करेंगे आपको सबसे पहले जानकारी प्राप्त हो जाएगी।
दोस्तों बात कर लेते कि लकड़ी या फर्नीचर दुकान business क्या है। तो फर्नीचर की दुकान के business में आपको लकड़ी से बने सामान बनाकर बेचना होता है। लकड़ी का सामान जैसे कि चेयर है, बेड है, विंडो है, डोर है आदि अलग अलग डिज़ाइन के बनाकर आपको मार्केट में सेल करना होता है। यही फर्नीचर दुकान business है। बात कर लेते कि आखिर ये फर्नीचर की दुकान का business का स्कोप और डिमांड कितना है। कभी अगर आप बाजार में फर्नीचर लेने गए हों तो आपने एक बात गौर की होगी कि मार्केट में फर्नीचर से जुड़ा कोई बड़ा ब्रांड अवेलेबल नहीं है, इसलिए आपको फर्नीचर के business में दूसरे business की तरह कंपटीशन ना के बराबर होती है। दोस्तों आज कंस्ट्रक्शन एवं अगर बात करें हाउसिंग इंडस्ट्री काफ़ी तेज़ रफ्तार से आगे बढ़ रही है। लोग डेली हर रोज़ नए नए मकान बन रहे हैं, लोग नए घर बना रहे हैं, तो उनमें फर्नीचर का इस्तेमाल ज़रूर होता है, इसलिए फर्नीचर का भी डिमांड और स्कोप बढ़ रहा है।
हर साल लाखों लोग शादी करते हैं और शादी में हर एक इंसान अपनी बेटी को शगुन के तौर पर फर्नीचर जरूर देता है। डिमांड और स्कोप ज़्यादा होने के कारण इतने अधिक कारण हैं जिससे आप ये business कर सकते हैं और अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। बात कर लेते हैं कि आखिर फर्नीचर की दुकान में क्या रॉ मटेरियल लगेगा। दोस्तों लकड़ी लगेगी जो अलग अलग टाइप की होती है। आपको एक प्लेन ग्लास लगेगा, फेविकॉल लगेगा, प्लाई लगेगा, सनमाइका लगेगा और दूसरे छोटे छोटे उपकरण लगेंगे। और अगर बात करें कील वगैरह हुआ, ये सब लगेंगे। ये सभी रॉ मटेरियल आप कहाँ से खरीदें और कितनी की लागत आई, कितनी कॉस्ट आई, इसके बारे में हम आगे बात करने वाले हैं। आप इस वीडियो में बने रहें। बात कर लेते हैं दोस्तों मशीन क्या क्या लगेगी। दोस्तों ये मशीन पंद्रह इंच की कॉम्बी मैक्स प्लानर लगेगा, ये three H P single phase motor लगेगा, ब्लेड ग्राइंडर विथ मोटर लगेगा, हैंड ड्रिल मशीन लगेगी, सेंटर मशीन लगेगी, स्टैंड टाइप ड्रिलिंग मशीन लगेगी, बारह इंच का प्लानर लगेगा, लेथ लगेगा, कटर लगेगा, हैंड टूल्स लगेगा और दूसरे छोटे छोटे उपकरण लगेंगे। ये मशीन की लिस्ट मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ये रॉ मटेरियल लिस्ट मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से भी आप जानकारी ले सकते हैं। साथ में सभी भी जो भी मशीन आप कहां से खरीदें, रॉ मटेरियल कहां से खरीदें, इसके बारे में आगे बात करने वाला हूं और इन सब की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप खरीद सकते हैं। बात कर लेते हैं यूटिलिटीज़ क्या लगेगी। दोस्तों रॉ मटेरियल मशीन की हमने बात कर ली क्या क्या लगेगी। अब यूटिलिटीज़ बचती है एक पावर कनेक्शन जो आपको लेना पड़ेगा आपको मशीन के हिसाब से। दूसरे नंबर पर आपको लेना होगा मैन पावर, दो से चार फिक जो स्किल्ड मैन का पावर लेनी पड़ेगी दोस्तों, या फिर लेवल लेने पड़ेंगे जिन्हें फर्नीचर की थोड़ी बहुत नॉलेज हो। बात कर लेते हैं दोस्तों आपको एक दुकान लेनी पड़ेगी, वो आपके गांव में भी आप शुरुआत कर सकते हैं या फिर सिटी में आपको किराए पर लेनी पड़ेगी। और अगर खुद का घर है, खुद की जगह है दुकान खोलने के लिए, तो और ये सोने पर सुहागा होगा। आगे बढ़ते हैं, लकड़ी फर्नीचर दुकान में सामान बनाने की विधि क्या है। दोस्तों ये मेथड अगर आप स्किल्ड नहीं हैं तो आप इसकी ट्रेनिंग ले सकते हैं। भारत सरकार भी सभी तरह के business को करने की आजकल आप ट्रेनिंग दे रहा है और एक ट्रेनिंग से संबंधित मैंने वीडियो भी बनाई है कि आप किसी भी business को शुरू करने के लिए ट्रेनिंग कहाँ से लें, उस वीडियो को देखें, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दी है। साथ में आप जहाँ से भी मशीन ले रहे हैं वहाँ से भी मशीन का ऑपरेशन सीख सकते हैं और धीरे धीरे आप जब मशीन को ऑपरेट करते जाएंगे तो धीरे धीरे आप भी ये फर्नीचर बनाने का business सीख सकते हैं। बात कर लेते हैं दोस्तों कि लागत कितनी आएगी। दोस्तों हमने लागत को दो तरीके में बांटा है, एक फिक्स कैपिटल है और एक वर्किंग कैपिटल है। फिक्स कैपिटल में आपको शॉप का किराया देना होगा, जैसे कि दो हज़ार से पंद्रह हज़ार हो सकता है। मशीनरी जितनी भी हमने लिस्ट दी है दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में भी लिस्ट है, वो लगभग तीन लाख पचपन हज़ार में आ जाएंगी। इनमें से मैं कुछ बता देता हूँ, जैसे कटर पंद्रह हज़ार का आ जाएगा आपको, ठीक है, हैंड ड्रिल मशीन आ जाएगी चौबीस हज़ार की लगभग। और अगर बात करें तो कॉम्बी मैक्स प्लानर आ जाएगा पचहत्तर हज़ार रुपये का।
तो ये आपको मशीन की लगभग तीन लाख पचपन हज़ार में आएंगी। वर्किंग कैपिटल जो पहले रॉ मटेरियल की बात कर लेते हैं दोस्तों, वुड्स हुआ, जैसे प्लेन ग्लास हुआ, फेविकॉल हुआ, प्लाई हुआ, सनमाइका हुआ, ले लगभग डेढ़ लाख रुपए में आएंगे अगर इतने का आप बनाना चाहते हैं। इसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा दोस्तों। सैलरी चार आदमी आपने जो रखे हैं उनको लगभग नौ हज़ार रुपये आपको सैलरी देना होगा। इस तरीके से अगर वर्किंग कैपिटल की बात करें तो दोस्तों लगभग दो लाख रुपए खर्च होगा और तीन लाख पचपन हज़ार लगभग आपका मशीन में खर्च होने वाला है। तो टोटल जो अगर बात करें दोस्तों कैपिटल की कितना लगेगा, फिक्स कैपिटल हमने देखा तीन लाख पचपन हज़ार, दस हज़ार और मान लेते हैं आप जो पावर कनेक्शन है मोटर का। उसके अलावा वर्किंग कैपिटल दोस्तों हमने बताया कि दो लाख रुपए लगेगा। इस तरीके से टोटल कॉस्ट आपको इस business को स्टार्ट करने के लिए छः लाख रुपए लगने वाला है, जो कि प्रति महीना है। छः लाख प्रति महीना में दोस्तों दो लाख प्रति महीना लगेगा जो वर्किंग रॉ मटेरियल की लागत आएगी। इसके अलावा जो फिक्स कैपिटल है, जो मशीन है, वो तीन लाख पैंसठ हज़ार आपको एक बार ही खर्च होगा। तो इस तरीके से दो लाख प्रति महीना आपको लगने वाला है इस business को स्टार्ट करने के लिए और साल भर का लगभग चौबीस लाख रुपए आपको लगेगा। इसकी सब्सिडी कितनी मिलेगी, लोन कहाँ से लें, इसके बारे में आगे मैं आपको बताने वाला हूँ। बात कर लेते हैं दोस्तों कि आखिर इस business में कमाई कितनी होगी। जब आप फर्नीचर बेचते हैं दोस्तों, जो विंडोज़ बेचते हैं, डोर्स बेचते हैं, चेयर्स बेचते हैं, तो इनसे सबसे मिला के आपको लगभग कमाई हो जाएगी तीस लाख रुपए। तो इस तरीके से अगर चौबीस लाख आपकी जो लागत है और तीस लाख आपकी जो कमाई है, इसमें से माइनस करते हैं तो लगभग छः लाख रुपए आपको साल भर में कमाई हो जाएगी और ये प्रति महीना पचास हज़ार रुपये है। दोस्तों ये प्रोजेक्ट रिपोर्ट है भारत सरकार की जिसका मैं आपको बता रहा हूँ। इस प्रोजेक्ट रिपोर्ट की लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, जहाँ से ये पूरी और अधिक जानकारी आपको मिल जाएगी। बात कर लेते हैं दोस्तों सब्सिडी और लोन कहाँ से लें। दोस्तों आप इस business के लिए P M E G P योजना, जिसमें आपको पंद्रह से पैंतीस फीसदी की लोन सब्सिडी मिलती है, या फिर मुद्रा योजना के तहत लोन ले सकते हैं। दोनों तरह की जो P M E G P और मुद्रा लोन आप कैसे लें, इसकी वीडियो मैंने बनाई है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। वहां से इन दोनों योजना के तहत फर्नीचर के लिए आप किस तरीके से लोन ले सकते हैं, सब्सिडी ले सकते हैं, इसकी जानकारी जरूर लें। डिस्क्रिप्शन में जाएँ और दोनों वीडियो को देखें। लकड़ी फर्नीचर दुकान business के लिए रॉ मटेरियल मशीन कहाँ से खरीदें। दोस्तों आप रॉ मटेरियल और मशीन जहां से खरीद सकते हैं, इंडिया मार्ट है, एक ऐसी वेबसाइट है जो भारत सरकार में काफ़ी ज़्यादा चलती है और सभी तरह के business के रॉ मटेरियल और मशीन यहां पर उपलब्ध हैं। तो इसी तरीके से आप फर्नीचर के लिए भी रॉ मटेरियल और मशीन खरीद सकते हैं। साथ में आप आपके लोकल मार्केट से भी ये सामान खरीद सकते हैं अगर वो अवेलेबल हैं तो। बात कर लेते हैं दोस्तों कि फर्नीचर तो आपका बन गया है, अब इसको कहाँ पर बेचें। तो दोस्तों आप फर्नीचर आपके लोकल मार्केट में आसानी से बेच सकते हैं, शादी का माहौल होता है तो बेच सकते हैं आप, और दूसरे तमाम तरह के कंस्ट्रक्शन वर्क चलते हैं वहाँ पर भी आप बड़े कंस्ट्रक्शन हैं, ठेकेदार हैं, उनसे बात करें, वहाँ पर भी बेच सकते हैं। या फिर ऑनलाइन में आप आपकी खुद की वेबसाइट बना लिए, सोशल मीडिया पर आप आपका सामान बेच सकते हैं, या फिर ई कॉमर्स वेबसाइट जैसे कि फ्लिपकार्ट है, अमेजोन है, यहाँ पर भी आप आसानी के साथ बेच सकते हैं।
बात कर लेते हैं कि फर्नीचर दुकान के रजिस्ट्रेशन और लाइसेंस क्या क्या लगेगा। दुकान का रजिस्ट्रेशन आपके सिटी के हिसाब से होगा दोस्तों, नगर पालिका से आप संपर्क कर सकते हैं या फिर जो लोग पहले से उनसे भी आप पूछ सकते हैं कि फर्नीचर की दुकान खोलने के लिए क्या क्या लाइसेंस लगेगा। दूसरे नंबर पर दोस्तों आपको जी एस टी टैक्स के लिए अगर जी एस टी ले लेंगे तो और अच्छी बात है। और किसी भी business को शुरू करने के लिए दोस्तों कौन से लाइसेंस लगते हैं उसकी भी वीडियो मैं आगे अपलोड करने वाला हूं। आपको वो वीडियो भी मिल जाएगी जिसमें आपको आसानी से जानकारी प्राप्त हो जाएगी कि कौन सा लाइसेंस लें, कौन सा रजिस्ट्रेशन कराएँ इस business के लिए। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि आपके business में सफल कैसे हों। पहली चीज़ दोस्तों किसी भी business को सफल करती है वो मार्केटिंग। मार्केटिंग आपको ऑनलाइन भी करनी चाहिए, ऑफलाइन भी करनी चाहिए। ऑनलाइन आप सोशल मीडिया के सहारा कर सकते हैं दोस्तों, वेबसाइट का बनाकर कर सकते हैं। ऑफलाइन आप जगह जगह बोर्ड बनवा दीजिए, बोर्ड बना दीजिए, पैम्पलेट छपवा दीजिए, न्यूज़पेपर में इश्तेहार दे दीजिए। तो इस तरीके से आप मार्केटिंग करके इस business में आप सफल हो सकते हैं। पहले से जो इस business में दोस्तों उनसे जानकारी लेकर भी आप और अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तीसरे नंबर पर दोस्तों जब आपका business बहुत बड़ा हो जाता है तो आपको कानूनी प्रक्रियाओं से गुजरना पड़ता है। तो जो भी business आपको लाइसेंस लगेंगे, रजिस्ट्रेशन लगेंगे, उनकी पूरी जानकारी प्राप्त कर लें, उसके बाद ही इस business को स्टार्ट करें। इस business की पूरी प्लानिंग कर लें दोस्तों, कितना कॉस्ट लगेगा, कितनी कमाई होगी, क्या क्या सामान लगेगा, इस तरीके से आप प्लानिंग अच्छे करके इस business में सफल हो सकते हैं। पांचवें नंबर तो दोस्तों आप इस business की एक अच्छी सी प्रोजेक्ट रिपोर्ट बना लें। प्रोजेक्ट रिपोर्ट के बारे में भी आगे एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको बताऊंगा किसी भी business की आप किस तरीके से प्रोजेक्ट रिपोर्ट बना सकते हैं। इस तरीके से दोस्तों इस business की वीडियो में मैंने आपको बताया कि फर्नीचर के business में आप किस तरीके से एक लाख रुपए प्रति महीना भी कमा सकते हैं या फिर इससे ज़्यादा भी कमा सकते हैं, और अच्छी तरीके से मार्केटिंग करके आप पाँच लाख तक कमा सकते हैं। तो ये फर्नीचर की दुकान का जो business है दोस्तों बहुत अच्छा business है, हमेशा मुनाफा देने वाला business है। शादी समारोह होते ही हैं, कई कंस्ट्रक्शन वर्क चल ही रहे हैं, हाउसिंग प्रॉपर्टी बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, तो इसलिए आपको इस business में स्कोप और डिमांड दिख ही रहा है, आप इस business को स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको थोड़ी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें, कुछ भी पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट करें। साथ में अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाएं दोस्तों। और आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, टेली लिंक से भी जुड़ सकते हैं, फेसबुक पेज से भी जुड़ सकते हैं, इंस्टा पेज से भी जुड़ सकते हैं, ट्विटर से भी जुड़ सकते हैं। सभी के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, आप वहाँ से भी जुड़ें, जिससे कि जब भी हम वीडियो आपको अपलोड करेंगे आपको उन वीडियो की जानकारी प्राप्त हो जाएगी। इस वीडियो को पूरा अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
घर बैठे पैसे कमाने की टिप्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि जब भी हम नया वीडियो अपलोड करेंगे आपको सबसे पहले जानकारी प्राप्त हो जाएगी।